नमस्ते सवेलाई, टेक्नोलोजी कींग ओफिसियल चैनल मा सवेलाई स्वागाच्छा आज मा कमपास को नुम्रीकल को बारे में केहीं जनकारी कराऊने छो क्वेस्टन नम्मर 3.2 मारे अगुछा Determine the value of included angle in a closed compass traverse A, B, C, D, A Conducted in a clockwise direction given the following forebearing of the respective line यहांके दियकोचा बने line A, B मा 40 degree दियकोचा फोर बेरिंग BC मा 17 degree दियकोचा forbearing CD मा 210 degree दियएकोचा DA मा 280 degree दियकोचा फास्ट माँ first line A, B, A, B को forbearing कथी दियकोचा 40 degree बने को station A भय औहे ना 40 degree बने को कुन क्वाडेंट मा लाइज ग़ुआज गर छा, यह first quadrant भाई यह second quadrant भाई, यह third quadrant भाई, यह fourth quadrant भाई बने तो 40 टिगरी भने को 1st quadrant मा लाइज गर छेवने जो लाइन 730 बनचाइं जो नरथ को रिस्पेक्ट मा 40 टिगरी जो भने को सिर्ट को पूरोफ के यो णोष तूरब यो नरथ को रिस्पेक्ट मा 40 टिगरी को लाइन 730 बनचाइं जो चालिश्च दिग्री भाई ना यो ख्लोज टाफ़र्स घर कुन्द के टाफ़र्स ऑंछ ट्यां और्ट उप सह बने तो यो फोस्ट क्वार्डेंट मां लाइसगार या ओने यहां बिया टेर सनको काम अवज बैजस बाझे दियास प्षे सी e-sicamma kati divisaedes घोज़ा सुच दीओ यह एस्टेर समय दूराइब्मद दोष्ट कई दीओ सारणै यह Clerो सब्ध्रामबद कचिए भहयो माँ तुश्ट कषद्र डिगरी भने को कुन नकर्द माला लाइज बने को तर फ़र्ध इसकेंद क कट्रेंट भ जो थ कर्द इन लाइज ङर भने को येट धर्ध पाषिया बाने को येटाथ और्षुटट जुए उट्रीड अधर्ध नकर्षें भाने को नर्थ को रिस्पेक्ट मां 2080 डिग्री भन्यके 4th quadrant मा लायज गर छे भने एच तो एंगल closed हुन छा तो यहां 4 bearing दियोकोचा figure तो यह शरी वहिए ना तो 4 bearing दियोकोचा भने तो back bearing तो निकालनों पर्यो तो back bearing निकालना को लागीक फर्मुला हुन छा ब्याक बेरिंग is equal to 4 बेरिंग, बेरिंग plus minus x 180 degree ब्याक बेरिंग को फर्मॉला के उनच भने 4 बेरिंग plus minus x 180 degree तो यहसमा आवा 4 बेरिंग in case x 180 degree भनता कम छो x 180 degree भनता कम छो भने तो त्यस्मा एड करने, पोजिटिव साइन को यूज़ करने, in case 4 bearing 180 डिगरी भन्दा बढ़ ही छावगाने, निगेटिव साइन को यूज़ करने कती करने तो निगेटिव साइन को यूज़ करने तो अब यहा यहा ए रो, तो included angle A मा, included angle, included angle जब A मा निकाल चो बने, तो formula की हुंच बने, included angle is equal to 4 bearing, 4 bearing minus back bearing of previous line, 4 bearing minus back bearing of previous line the included angle A मा 4 bearing of AB 4 bearing of AB line UA ko छा वने 4 bearing येता 3 लाइज गर छा the back bearing of DA back bearing of DA वने को sorry back bearing of previous line वने को यो लाइट हो DA तो 4 bearing minus back bearing of DA L interacting U L प्र बेरिंग्प है प्र बेरिंगों खृता ses है चैंस को को बैक ब्याकक टायों। तो ब्याक बेरिंग त्यों हुन चाहिए ना इनके इनक्लूरेड एंगल जबा माइनस मा आयो भने त्यस बचिये 360 डिगरी एड गरनू परचा परचा तो इनक्लूरेड एंगल एक को भेलुकाती आयो 300 डिगरी आयो सेम प्रुकेसिंह अब जेम प्रुकेसिंह आवसेम फ्रुकेसिंग आइनक्लूरेड एंगल यमल जाओ हिना तहताइ बीम इनक्लूरेड एंगल भेम आयो ब्हानने तो फ्रूर बेरिंग यह भयो त्य वहार् मैनस ब 믹रीड Province एख य्वरियू नाफ प्रिवरुが आप प्र तो 4 bearing of BC minus back bearing of AB तो 4 bearing of BC कोती दियो को छबने 40 degree दियो को छबने तो 40 degree वने को 4 bearing 40 degree छबने तो back bearing निकालना को लागी तो 186 plus 40 उन्चा तो 186 plus 40 In case included angle B चाही negative मा आयो वने तो 360 degree एड गरनू परछा कति आयो 122,212 डिगरी आको छाओ तो तुछ बाचि इंक्लूरेड एंगल C मा जाओ तो इंक्लूरेड एंगल C मा गयो वने यह फिगर महरो वने तो इंक्लूरेड एंगल C को फोर्बेरिंग यो लैन भयो फोर बेरिंग आफ दी सी दी माइनस व्यक बेरिंग आफ बी सी तॉ फोर बेरिंग आफ नक्ट लाइज गर्न परचा हूँ तो फोर बेरींग निकालना को लाहय्के गरणू पर शा थो निथेटD fan दिग्री तो शत्तर प्लस एकसाई असी डिग्री हुन छा तो आवा यता ती रहरो इनकी सीमा सीमा तो फोर बेरिंग कजी दिएकुछ वने 210 डिएकुछ वने तो बैक फोर बेरिंग वी ची निकालना को लागिये तो टाले सत्तर प्लस एकसाई डिग्री हुन छा तो इनकील्डबरा यतामा मायिनस अवा अउन हुन छा वाने按ा तो फोर बेरिंग वैयो ब्याक बेरिंग यो भायो तो फोर बेरिंग 288 डिगरी भायो बने ब्याक बेरिंग कती छो ब्याक बेरिंग ब्याक बेरिंग भने को 210 डिगरी छा बने तो फोर ब्याक बेरिंग ब्याक बेरिंग भने को फोर बेरिंग प्लस मैनस 180 डिगरी गरनू पर छे बने तो फोर बेरिंग कती दियेको ची यो एस्टेशन को यो एस्टेशन को 210 डिगरी दियेको छे बने तो फोर बेरिंग प्लस मैनस 180 डिगरी बने को 180 डिगरी बने फोर बेरिंग बड़ी भाय बने तो माइनस करना पर छे बाने 210-110-180 degree is equal to yoke back bearing निसकीन छा अब एता ती रहरो सिल w एस्ट्रेशन दी को फ्फोर बेरिं फ्फोर बेरिंग-घरभ पुर बेरिंग 10-160 by twelve चाहें डीःट है तेस्टे तरीकाले आवा यो सवाई ABCD को सवाई भ्यालू निश्क्यों आवा क्ये गरनू परे वने भने Sum of Theoretical Included Angle निकाल भने तो इसको फर्मूला के उन्च भने तो इन प्लस 4 इंटो pon 90 ं भने को नमर एफ साइड तो इस्टेसन गती चार ओट आच वने चार अण 2 2 7 ऋटो फोल्ड भनेें हजार असी आओ आ शोवा तेस्टे तरीकाले theoretical sum of sum of included angle कर छो बने तरिकल theoretical sum of included angle निकाल छो बने included angle A plus included angle B plus included angle C plus included angle D D lessable like 0 बने तो 1080 आऊँ छो तो theoretical sum कती आया को थियो बने 1080 तो sum of included angle कती आयो 1080 यो चाहिए दूइटे को ब्यालू CM आयो बने बुजने के मेरो नुम्डी गरेको नुम्डीकल ठीक छो इनकेस ब्यालू फरक आऊँ छो बने तेस पाछिए theoretical sum बाट बाट सम आफ included angle घाटा है रहा थेस पाछिए जती आटा इस्टेशन हुन चाहिए ना तो सबय माँ इरा चाहिए distribute करनू परचा थेंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो प्लीज सब्सक्राइब माँ चानल थेंक यू